हाय गाइस, मेरा नाम है Sahil Khanna. तो आज हम एक नई सीरीज शुरू कर रहे हैं जहां पे हम Digital Marketing के कोर के बारे में जानेंगे। हम अलग-अलग इंडस्ट्री से marketing लीडर्स को लेके आएंगे और जानेंगे किस तरीके से वो marketing कर रहे हैं, किस तरीके से वहां पे आप ऑडियंस को समझ सकते हो, किस तरीके से अगर आप अपना business वहां पे करते हो तो स्केल कर सकते हैं। तो आज हमारे साथ में प्राजक्ता जी है, वो Digital Marketing लीड कर रही है गुड ग्लैम ग्रुप की। तो चलिए जानते हैं उनसे उनके बारे में।
Thank you Sahil introduction देने के लिए एंड मुझे फर्स्ट ऑफ ऑल बुलाने के लिए। I am very excited actually and nervous also थोड़ा सा because this is my first ever in YouTube interview.
Okay, ठीक है, thank you सबसे पहले अपना टाइम देने के लिए। तो सबसे पहले मुझे अपने बारे में थोड़ा सा बताओगे कि आप Digital Marketing में क्या करते हो, क्या आपकी फोटे है, किस डायरेक्शन के अंदर आप काम कर रहे हो?
मैं एक्सीडेंटली एक्चुअली आ गई थी इसमें। I didn't wanted to enter, I mean I didn't know, मुझे पता नहीं था मैं कहाँ एंटर कर रही हूँ। मैंने बीएससी कंप्यूटर साइंस कंप्लीट किया था। सो I was like ठीक है एनालिस्ट बनेंगे, सॉफ्टवेयर टेस्टिंग करेंगे, कुछ तो वहीं करेंगे, because I was, मैं पूरा मेरा ध्यान कंप्यूटर्स पे रहा है बचपन से। सो, मैंने सोचा ठीक है let's do it and accidentally मैंने कहीं पे एप्टीट्यूड टेस्ट दे दिया, वो एक इन्फोटेक था। So I was like testing में होगा जॉब। मैंने एंटर कर लिया। छह महीने हम कॉपी पेस्ट का जॉब कर रहे हैं और हमें पता नहीं है हम कर क्या रहे हैं। एंड क्योंकि हम इतने, मतलब हम जस्ट ग्रेजुएटेड, लाइक फ्रेश फ्रेश एकदम, तो हमें लगा शायद सिखा रहे होंगे ऐसा ही कुछ। तो छह महीने बाद पता, पता चला कि हम ऑफ पेज एसईओ कर रहे थे। uh, मैं एसईओ में थी ही, ही थी काफी देर बाद, but when I joined BookMyShow तब मैंने uh, पूरा पूरा you know I started working on paid marketing. उसके बाद then I entered into cosmetics industry and this has been like uh, I think the the uh, the the peak of my career, touchwood, I would say, because uh, I think all of the learnings that I have learned, जितनी भी learnings मैंने करी है वो uh, सारी अब मुझे uh, क्योंकि हम मैं जिस ब्रांड पे काम कर रही थी ना वो बहुत एस्टेब्लिश था, राइट? एंड मैं तुरंत उठ के, हालांकि मैं एक um, uh, एक एक ई कॉम में ही काम कर रही थी, राइट, ई कॉमर्स में ही काम कर रही थी। मुझे लगा था कि सारे ई कॉमर्स ऐसे होते हैं, ऐसे ही सब स्ट्रैटेजी सब जगह पे अप्लाई करो, सब काम हो जाएगा। एंड जब मैं कॉस्मेटिक्स में एंटर किया तब समझा नहीं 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 नहीं, मोनोपोली था वो business का, ये business की मोनोपोली नहीं है, यहाँ पे कंपटीशन बहुत है। एंड because यहाँ पे कंपटीशन इतनी है, तब समझा कि ओके नहीं, ये बहुत डिफरेंट है and it's so challenging. I really love it, I love my job currently, whatever I am doing.
थोड़ा ऑडियंस के बारे में बताओगे, जो अगर कोई business शुरू कर रहा है या अगर कोई डिजिटल मार्केटर आ रहा है इस इंडस्ट्री के अंदर, तो वो कैसे समझे इंडिया की ऑडियंस को कि क्या डेमोग्राफिक्स है, कौन लोग लेते हैं, क्या मेल लेते हैं या फीमेल लेते हैं। मतलब मुझे ऐसा लगता है कि फीमेल ही लेती है, पर ऐसा भी हो सकता है कि बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड को गिफ्ट कर रहा है, हस्बैंड वाइफ को गिफ्ट कर रहा है। तो ऑडियंस के बारे में थोड़ा सा बताओगे?
देखो मेनली तो business का फोकस क्या है, ठीक है, business का फोकस क्या है और डिमांड कहाँ है, दो चीजें होती हैं, राइट। मुझे पता है मेरे business का फोकस है कि मुझे दोनों टारगेटिंग करनी है, मुझे मेल को भी टारगेट करना है, मुझे फीमेल को भी टारगेट करना है। मेरी जो प्रोडक्ट पैकेजिंग है उस पे भी मैंने तक वहां लिखा हुआ है कि this is for male and female both, okay, और probably it's a gender neutral, I have not written anything but I am promoting it. मैं उस तरह से प्रमोट कर रही हूँ कि नहीं यार ये दोनों के लिए। Now again this is a business objective, ठीक है। कोई business बोलेगा नहीं मुझे सिर्फ फीमेल्स के लिए और मेरे सारे प्रोडक्ट जो है क्योंकि मैंने बनाए हैं, मैंने मैन्युफैक्चर किए, तो मुझे पता है ये सिर्फ वुमेन को सूटेबल है, मेन के लिए ऐसे हमने कुछ अलग से you know ingredients या वो सब हमने इंक्लूड नहीं किए। सो दैट्स फर्स्ट, ठीक है। Second thing, um, yes there is a possibility कि मेन गिफ्ट कर सकते हैं उन चीजों को, राइट, कि हाँ ये गिफ्ट कर दिया। तो ऐसे कैंपेन्स हमने किए हैं जहां पे हमने ऐसे गिफ्टिंग कैंपेन्स किए हैं जहां पे हमने सिर्फ मेल को टारगेटिंग दिखाई है, uh, मेल को टारगेट किया है, मेल को एक क्रिएटिव दिखाया, एक एड दिखाया और बताया कि यार ये आप अपनी बहन को गिफ्ट करिए, आप अपनी गर्लफ्रेंड को गिफ्ट करिए, आप अपनी वाइफ को गिफ्ट करिए। मदर्स डे के लिए हमने किया था, हमने, अम, अ, वैलेंटाइंस के लिए किया है, हम हर फेस्टिवल में करते हैं। सो मोस्ट प्रॉब्ली ऐसे केसेस में हम मेल को टारगेट कर रहे हैं, वरना टीयर वन टीयर टू की बात करें, अब मैं आपको बताती हूँ, इंडिया जो है ना वो बहुत ज्यादा प्राइस कॉन्शियस है, ठीक है, बहुत ज्यादा, ठीक है। तो इस वजह से अगर आपका एओवी मतलब एवरेज ऑर्डर वैल्यू अगर आपका 500-400 तक है तो आपको शायद टीयर टू की ऑडियंसेस ज्यादा मिलेंगी, ठीक है। बट अगर आपका एओवी ज्यादा है, जैसे कि 1000 है, ठीक है, 2000 है, 5000 है, तो आप देखोगे कि आपके टीयर वन की ऑडियंस मतलब कि जो 7 मेट्रो सिटीज है, 5 से 7 मेट्रो सिटीज, वहां पे आपका, अ, जो है आपकी सेल्स, मैं सेल्स पॉइंट ऑफ व्यू से बोल रही हूँ ऑफकोर्स, सेल्स ज्यादा होगी।
ठीक है, अब मैं एओवी को थोड़ा सा ब्रेक करना चाहूंगा। एओवी में हम सिर्फ सिंगल प्रोडक्ट बात कर रहे हैं या फिर एक पूरा बकेट की बात कर रहे हैं कि मतलब पांच सौ रुपए में एक प्रोडक्ट या फिर पांच सौ रुपए में वो पचास प्रोडक्ट ले रहा है।
एक यूनिट की नहीं बात कर रहे हैं, सॉरी, एक यूनिट की नहीं बात कर रहे हैं, हम क्या बात कर रहे हैं कि एक ट्रांजैक्शन में, एक ट्रांजैक्शन में कितने, कितने वैल्यू का खर्च कर रहे हैं लोग, कितने वैल्यू का ले रहे हैं। सो एक ट्रांजैक्शन में एक प्रोडक्ट हो सकता है, दो प्रोडक्ट हो सकते हैं, तीन प्रोडक्ट हो सकते हैं, राइट, बट वो एवरेज ऑर्डर वैल्यू है।
तो ऐ-, ऐसा भी कुछ माइंडसेट है कि टीयर वन की सिटीज के लोग जो है वो कॉस्मेटिक थोड़ा महंगा लेंगे, टीयर टू वाले थोड़ा सस्ता लेंगे, टीयर थ्री वाले थोड़ा और सस्ता ले, ऐसा कुछ नहीं है। मतलब जो जिनको कॉस्मेटिक लेना है उनको कॉस्मेटिक लेना है, एक स्पेसिफिक क्वालिटी का लेना है, पैसे कम है तो कम ले लेंगे, पैसे ज्यादा है तो ज्यादा ले लेंगे।
हाँ, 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 अभी ब्रांड अभी कैसा है, ठीक है, दिखने में कैसा है, उसकी बातें, पीआर कैसा हो रहा है, marketing कैसी हो रही है, अ, दिखता कैसा है, बहुत मायने रखता है, ठीक है। अम, सस्ता ज्यादा हो तो भी प्रॉब्लम, महंगा ज्यादा हो तो भी प्रॉब्लम। तो फीमेल पहले यूज करती हैं। मेरे वैनिटी में आप दस, दस चीजें देखोगे, दस अलग कंपनी के, भले मुझे ब्रांड एक दो पसंद हो, बट फिर भी I will keep on experimenting experimenting. So this way ऐसा कोई जरूरी नहीं है मैं अगर टीयर वन की हूँ, लेकिन मैं बहुत सारे प्रोडक्ट्स हैं जो अ, अ, जो जो मैं ना शायद मैं सस्ते भी ले लूं, राइट, लाइक मैं फॉर मी सस्ता कुड बी 200, 300, 500 रुपए ऑल्सो, राइट, तो मैं ले सकती हूँ, बट डिपेंड करता है, ऐसा जरूरी नहीं है कि मैं हमेशा हजार के ही प्रोडक्ट्स लूंगी, जरूरी नहीं है।
ठीक है, थोड़ा और ऑडियंस के बारे में बताओगे कि अभी हमने एक तो समझ लिया एवरेज ऑर्डर वैल्यू से हमको पता लग जाता है कि हमारी मेजर ऑडियंस कहाँ मिलेगी हमको, और हमने रेशियो क्या रहता है male versus female, male versus female का परसेंटेज रेशियो क्या रहता होगा?
Female are high of course, मतलब, मतलब हमारी तो ninety, ninety, ninety percent, ninety, ninety five percent, cosmetic industry definitely ninety, ninety five percent.
ठीक है, और सबसे फास्ट सेलिंग प्रोडक्ट्स कौन सी कैटेगरी के रहते हैं?
Every female, ठीक है, every female will try the lipstick first and then any other product, because face पे कोई सबसे पहले ट्राई नहीं करेगा। Lips is the safest also, यहाँ पे आपको कोई इन्फेक्शन होने के चांसेस नहीं है, यू नो, या, या ऐसी चीजें नहीं है, प्लस वो सस्ती भी होती हैं कंपेरेटिवली। फेस प्रोडक्ट थोड़े महंगे हो सकते हैं, प्लस मुझे पता नहीं मुझे सूट करेगा, ड्राई होगा, ऑयली होगा, कैसा होगा, तो लिपस्टिक सेफेस्ट है, इसलिए lipstick is the best selling.
और अभी आपने प्राइस कॉन्शियस ऑडियंस के बारे में बात करी कि हमारे देश के अंदर प्राइस कॉन्शियस ऑडियंस है, तो वो प्राइस कॉन्शियस लिपस्टिक के अंदर किस रेंज पे है?
ऑफर से मतलब है, ठीक है, जितनी ऑफर दे दो कम है, आप बस ऑफर्स देते रहो, फीमेल्स खरीदती जाएंगी।
ठीक है, और ऑफर कैसे क्रिएट करें?
उसमें भी आपको हमेशा test and try, test and try, test and try करना पड़ेगा। अब आपका ऑब्जेक्टिव क्या है, ठीक है, ऑफर क्यों लाना है आपको, ऑब्वियसली आपको सेल बढ़ानी है, ठीक है, मुझे रेवेन्यू चाहिए, इसलिए मुझे ऑफर मुझे लानी है। अब मुझे ऑफर जो भी लानी है वो मुझे ये देखना है कि मुझे कितना, आ, मेरे लिए कितना, आ, क्या बोलते हैं ना, मेरे, मेरे लिए कितना पॉजिटिव है वो चीज, लाइक एज अ business, ठीक है, मेरे लिए कितना प्रॉफिटेबल है वो, कि ठीक है मैं अगर 50% डिस्काउंट पे अगर कोई प्रोडक्ट दे रहा हूँ तो क्या मेरे लिए वो प्रॉफिटेबल है एज अ business, कि ठीक है मैं 50% डिस्काउंट पे भले ही दे रहा हूँ, बट मैं नहीं, मैं सेल के टाइम पे शायद मैं 500 बेचूंगा जबकि मैं सिर्फ 10 बेचता था, सो वहां पे मेरा वो निकल जाएगा प्रॉफिट, तो ठीक है then I will go for that kind of a sale. So वो टेस्ट एंड ट्राई करता रहना, करते रहना पड़ेगा। सबसे इंपॉर्टेंट लर्निंग जो मैंने देखी है ऑफर्स के केस में, आप कोई भी चीज एक प्रोडक्ट के ऊपर एक फ्री दे दो, ठीक है, वो बहुत ज्यादा चलती है, ठीक है। सेकंड लर्निंग इज कि अगर आप कोई मर्चेंडाइज दे दो उन्हें, मर्चेंडाइज मतलब अ, मैंने कोई बैग दे दी,
बैग दे दो, बैग दे दो। मैंने अपनी वाइफ को देखा इसलिए मैं बता रहा हूँ, तो उसको, उसको ये चीज बहुत पुश करती है, ऑफर चल रहा है, बैग चला जाएगा आजकल में, मेरे को तो यही चाहिए अभी।
करेक्ट करेक्ट, वैनिटी बैग दे दो आप, या फिर है ना वो आजकल चल रहा है गुआशा का स्टोन होता है एक, ठीक है, जेड रोलर होता है, लो, अ, काफी ब्रांड्स ने लॉन्च किया था पहले, तो वो फ्री दे दो। मतलब ऐसी चीज जो वुमेन को इतना अट्रैक्ट करे वो बाय करने के लिए, जबकि मेरी प्रॉफिटेबिलिटी भी निकल जाए और मेरा सेल भी बना रहे एंड मैं टॉक ऑफ द टाउन भी बनूं एज अ ब्रांड। सो ये लर्निंग हमें देखना बहुत बहुत जरूरी है कि what is that user wants, मतलब फीमेल, हाँ स्पेशली फीमेल को क्या अच्छा लगता है।
ठीक है, समझ गया मैं, थोड़ा थोड़ा समझा। तो एक तो मेरे को ये लर्निंग मिली है कि आप प्राइस जितना सस्ता रख सकते हो उतना अच्छा है।
एंट्री पॉइंट इज लिपस्टिक, और लिपस्टिक में एंट्री पॉइंट मतलब लॉजिकली वो टेस्ट करने के लिए ले रहे हैं। तो हम ये भी कर सकते हैं स्टार्टिंग में अगर हमको प्रोडक्ट टेस्ट करना है तो अपने एक ट्रायल पैक निकाल दिए बहुत सस्ते वाले, जिसको हमने किया और वो एंट्री पॉइंट से फिर हमने अपसेल कर करके आगे चीजें बेची।
जी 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 जी, बहुत सारे इंटरनेशनल ब्रांड्स हैं जो सिर्फ ट्रायल पैक्स चलाते हैं, और आपने देखा होगा कॉम्प्लीमेंट्री में भी वो ट्रायल देते हैं। जैसे अगर कोई फेस प्रोडक्ट लिया तो फेस प्रोडक्ट कोई दूसरा मुझे अपसेल करना है तो मैंने फेस प्रोडक्ट का सैंपल बना के मैंने वो दे दिया। बट ये सबसे ज्यादा रिटेल में चलता है। ऑनलाइन जो वर्ल्ड है, ऑन रिटेल में बहुत इजी भी है वो करना, क्योंकि वो फेस टू फेस होता है ना इंसान, तो वो जब देखता है ना तो उसे वो अच्छा लगता है। री- मुझे ऑनलाइन में मुझे पता नहीं अरे इतना सा तो दिख रहा है, मुझे नहीं लेना, you know that's not interesting to me. But आप बड़ी चीज कोई मुझे दिखाते हो तो वो मुझे मेरे आईज को ना it just catches to me and I was like ठीक है ठीक है, मुझे बैग मिल रही है, ओके मुझे जेड रोलर मिल रहा है, मैं ले लेती हूँ। तो सैंपल, सैंपल में भी प्रॉब्लम हो जाती है कभी कभी कि इतनी छोटी सी तो लिपस्टिक है तो 99 में मुझे क्या मिल रहा है, 4 दे दो, 2 दे दो, समझ रहे हो आप? मेंटालिटी ऐसी है कि जितना कम, जितना दो उतना कम है।
ये जो माइंडसेट है ये हर सेगमेंट ऑफ ऑडियंस में दिखता है फीमेल्स में, कि अगर कोई टीयर थ्री में या टीयर वन में है, सब, सब प्राइस कॉन्शियस है, सबको यही चाहिए कि मतलब मैं सब टेस्ट करूंगी, या फिर कुछ प्राइस मतलब रहते हैं ब्रांड कॉन्शियस कि मुझे सिर्फ ब्रांड चाहिए, मेरे को छोटे ब्रांड्स नहीं चाहिए।
ऑफ कोर्स ऐसे हैं, बट देखो वो टेस्ट करने के बाद आता है, राइट? अम, एक कोई नया ब्रांड आया है इंडस्ट्री में, अम, अ, मैं एग्जांपल दे रही हूँ, कोई भी एक्स वाई जेड ब्रांड आया हो, कोई भी कंपनी, कोई भी लिपस्टिक लॉन्च करी हो किसी ने, मैंने एक बार ऐड देखी, दो बार देखी, तीन बार देखी, मैं नहीं बाय करने वाली। ठीक है, जब तक मैं कोई इन्फ्लुएंसर का नाम देखूं या मैंने, मुझे कोई एक्सटर्नल सोर्सेज से नहीं पता चले कि नहीं यार ये अच्छा है, आप एक बार तो ट्राई करके देखना चाहिए आपको, and then first trial would be probably lipstick. In that case, uh, yes, tier 3, tier 2 are very price conscious, मतलब वो सोचेंगे नहीं, 99 रुपीज ले लेंगे, you know, like 99 rupees, you know, 200 rupees, 300 rupees, तुरंत सोच। बट जो टीयर 1 की ऑडियंस है वो थोड़ी इवॉल्व है, इवॉल्व्ड ऑडियंस है, राइट? सो जो इवॉल्व्ड ऑडियंस होती है वो पहले, यू नो, पहले सोचती है, देखा हुआ होता है, एक्सपीरियंस्ड होती है कि हाँ भाई मैंने तो यूज किए सारे प्रोडक्ट्स, अ, शायद ये लोग 99 में कुछ अच्छा नहीं दे रहे हो, इनकी क्वालिटी अच्छी नहीं हो, पॉसिबली, ठीक है ना, ये थिंकिंग होती है लोगों की, uh, विच इज नॉट ट्रू, ठीक है। एज अ मैन्युफैक्चरिंग कंपनी हमें भी क्वालिटी, मतलब बोलते हैं ना, क्वालिटी से गुजरना पड़ता है, सो ऐसा कुछ होता नहीं है। By the way, let me clear this through this, uh, uh, through this platform, but yes, this is a mentality that that users might have. So that has to, you know, that depends. Now again, I would, uh, I would say that tier 1 has that mentality. Uh, so I would be like कि नहीं यार इतना फ्री क्यों दे रहे हैं, क्या जरूरत है इनको फ्री देने की, मतलब इतना फ्री फ्री क्यों दे रहे हैं ऐसे। बट वही फ्री को आप कोई अलग नाम दे दो, आप बोलो कि ये आपके लिए गिफ्ट है, ठीक है, तो यूजर को लगे अच्छा गिफ्ट है, अच्छा फ्री है बट वो गिफ्ट है, you know the mentality, the perception changes completely for a brand. So audience का perception every city, every tier में डिफरेंट है। कोई टीयर में होगा कि हाँ ये सस्ता है, मुझे पसंद है, मैं ले ली हूँ। कोई टीयर में होगा कि नहीं, um, सस्ता is okay but for me brand perception मेरे लिए सही नहीं है, so I am not going to buy, right. And tier 2 में विल बी कभी बाय कर लिया, ऑफर आ गया तो मैं बाय करूंगी, वरना आई एम नॉट इंटरेस्टेड।
तो अगर कोई देख रहा है हमको और वो अपने खुद के प्रोडक्ट लॉन्च करना चाह रहा है और उसको एक marketing कैंपेन चलाना है, तो पहली चीज उसको बजट क्या रखना चाहिए इनिशियल टेस्टिंग फेज के लिए?
आपके पास 5 प्रोडक्ट है, ठीक है, मैं एग्जांपल दे रही हूँ, 5 प्रोडक्ट है, अगर सिर्फ आप लॉन्च ही कर रहे हो, 5 प्रोडक्ट है और आपके पांचों प्रोडक्ट की जो, अ, अगेन एवरेज ऑर्डर वैल्यू है, क्योंकि 5 प्रोडक्ट है ना, तो एवरेज ऑर्डर वैल्यू एक प्रोडक्ट की ले रही हूँ मैं यहाँ पे, जो है समझो 600 रुपया, 500 रुपया, ठीक है, मैं ऐसी एग्जाम्पल दे रही हूँ। अब मुझे पता है अगर 500 रुपये मेरी एवरेज ऑर्डर वैल्यू है तो आप उसको डिवाइड, अ, मल्टीप्लाई कर रहे हो, आपको कितने सेल चाहिए दिन के। फॉर एग्जाम्पल आपको 10 सेल चाहिए दिन का, आप ऐसे माइंड है, ये प्लान है, ठीक है, तो 10 सेल चाहिए तो आप क्या करोगे, 500 इंटू 10 जो हो गए आपके 500 रुपए, अ, सॉरी, अ, 5000 रुपए, एंड 5000 रुपए आप अपना बजट रख सकते हो। तो आप क्या बोल रहे हो, किसी भी चैनल को आप ये सोच रहे हो कि ठीक है मुझे इतना सेल चाहिए दिन का इंटू महीने का, मेरा महीने का प्लान रेडी हो गया, मेरे को इतना सेल चाहिए, मिलेगा कितना, not guaranteed of course, okay, depends on various factors, but मुझे इतना सेल चाहिए, मुझे इतना रेवेन्यू चाहिए, that is very very important. And yes, इसके लिए मुझे फिर इतनी कॉस्ट लगेगी।
अगर मुझे 1 लाख रुपए की सेल चाहिए अप्रॉक्स, तो मुझे 1 लाख रुपए marketing बजट रखना चाहिए स्टार्टिंग के लिए ना?
नहीं, वो आपके एवरेज ऑर्डर वैल्यू पे डिपेंड करता है ना। अब आपकी कितने का प्रोडक्ट है वो, 1 लाख है, मुझे रेवेन्यू चाहिए जरूर, लेकिन फिर 1 लाख रेवेन्यू के लिए 100 ऑर्डर चाहिए।
मुझे 100 ऑर्डर चाहिए।
I am not very good with math, please. <laughs> So अगर 100 ऑर्डर चाहिए तो 100 ऑर्डर का, अ, आप 500 रुपए ही लेके चलो, अ, मतलब एग्जांपल दे रही हूँ मैं, अ, 1000 रुपए का प्रोडक्ट है, सॉरी, तो 1000 रुपए ही लेके चलो, तो हाँ मतलब लगभग उतना ही पकड़ के चलो आप टू स्टार्ट विथ, ठीक है, कि हाँ ठीक है मैं लाख रुपया है मेरा, 1000 रुपए का वो है, तो मैं मेरे को जितना रेवेन्यू आ रहा है मैं उतना ही, अ, स्पेंड्स, मेरा बजट जो है मैं उतना ही, जो स्टार्टिंग कर रहे हैं ना, एकदम स्टार्ट कर रहे हैं, वो डेली फिर मंथली फिर ईयरली पे जाएं, ठीक है। क्रॉस मतलब रिवर्स, हमेशा रिवर्स कैलकुलेशन करें। मैं डेली क्यों बोल रही हूँ ना, क्योंकि आप मंथली बजट सेट तो कर दोगे, डेली बजट ना वो स्पेंड नहीं होगा।
ठीक है, तो अगर मान के चलते हैं अभी आपकी इंडस्ट्री का, तो अगर हम 1000 रुपए का प्रोडक्ट बेचते हैं तो पीछे marketing स्पेंड कितना आता है? एक बार कैंपेन मैच्योर हो जाता है तब, या, या अभी या एलटीवी पे खेलना है कि अभी लॉस पे रहेंगे, दो, जब वो दस बार लेगा तब प्रॉफिट आएगा, या स्टार्टिंग में लॉस में ही रहते? चलो
अब वो business के विजन पे डिपेंड करता है। किसी को चाहिए मुझे स्केल करना है, स्केल करना है, स्केल करना है, एंड then हम देखेंगे प्रॉफिटेबिलिटी बाद में जाके हम सेटल करके बना लेंगे, ठीक है। एंड जबकि बैकग्राउंड में प्रॉफिटेबिलिटी होती है, ऐसा नहीं है। फर्स्ट केस सिनेरियो ये business विजन हो गया। सेकंड केस सिनेरियो मैं सिर्फ उसी पे काम करूंगी कि मैं जितना पैसा डाल रही हूँ मुझे उतना तो रिटर्न आना चाहिए, ठीक है। ये मेरा सेकंड business विजन है कि मैंने पांच लाख डाले तो मुझे पांच लाख तो आने चाहिए, वरना मैं पांच लाख नहीं डाल रही, फिर मैं चार लाख डालूंगी, दो लाख, तीन लाख, पचास हजार चलेगा। That is a business vision. Third is जो मैच्योर होने की बात कर रहे हो ना आप, कैंपेन, कैंपेन भले मैच्योर हो बट अगर ब्रांड नया हो, ठीक है, तो उसको बहुत डिफिकल्ट है। उसका जो कॉस्ट पर ट्रांजैक्शन जो होता है ना, कॉस्ट पर ऑर्डर बोल सकते हो आप किसी भी तरह से, cost per transaction, cost per order, cost per acquisition, वो ना बहुत ज्यादा हाई होता है।
हम्म, और वो कित, कितना हाई होता है?
देखो अब वो अगेन ओके, सो हजार रुपए का अगर एवरेज ऑर्डर वैल्यू है, विच मींस आपकी क्वालिटी ऑफ ऑडियंस बहुत अच्छी है, क्रीमी लेयर है ना वो तो, मतलब हजार, हजार, दो हजार वैसे, तो विच मींस कोई भी चैनल को उसको ढूंढने के लिए, वो क्वालिटी को ढूंढने के लिए उसको उतना पैसा खर्चा करना पड़ रहा है। और क्यों करना पड़ रहा है? क्योंकि आपका ब्रांड अननोन है। So it can go up to two thousand also the cost per transaction, okay, for, for the starting period, but it will eventually come down, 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 and I'll tell you how it will come down. It cannot just come down because आप spends या campaign mature हुआ है, नहीं, वो campaign mature होता रहेगा, उसके साथ-साथ आपको आपकी वेबसाइट, आपका नेविगेशन, आपका SEO, आपके एड स्ट्रेंथ, ठीक है, आपकी जो एड्स लिखते हो ना आप, जो एड कॉपी होती है, आपका क्रिएटिव, आपका क्रिएटिव कैसा दिखता है, क्या कलर्स यूज करते हो, क्रिएटिव पे क्लिक करने के बाद क्या यूजर उसे पूरी तरह से दो सेकंड में, यू नो, आजकल होता है ना तीन टैप में people want to just click shop go away, ठीक है, तो क्या आपकी वेबसाइट, आपका ऐप उतना स्विफ्ट है? अगर वो है, आपका ऑटोमेटिकली आपका कैंपेन जो मैच्योर हो रहा है ना, वो सीपीटी कम लाते जाएगा, लाते जाएगा, लाते जाएगा, लाते जाएगा। So these are very important factors जो मोस्टली लोग है ना वो पैसे डालने के उसमें भूल जाते हैं।
तो वो नीचे कितना तक आ सकता है? हजार रुपए के पीछे आठ सौ रुपए टाइप्स?
नहीं, हजार रुपए के नीचे पांच सौ छह सौ तक भी आ सकते।
और अगर हम इस इंडस्ट्री की एलटीवी बात करके चले कि जैसे कि अगर एक कस्टमर आज हमने लिया तो वो कितने महीने तक टिकता है और कितने परसेंट लोग टिकते हैं?
आई थिंक दो से तीन साल तो कम से कम टिकते ही है वो, ठीक है। रिपीट वैल्यू जो होती है ना, जो मतलब क्योंकि मैं कॉस्मेटिक्स यूज करती हूँ तो मेरा, मेरे लिपस्टिक कभी खत्म नहीं होती क्योंकि मेरे पास दस है, ठीक है, तो वो तो कभी खत्म नहीं होनी। तो मैं क्या करूंगी, मुझे अगर शेड अच्छा लगता है तो मैं बस शेड खरीदते रहूंगी। So basically but repeat value कब आती है मेरी, जब मैं यूज करके मैंने कहीं पे स्टे किया, मैं कहीं यू नो मैंने यूज किया, उसको यूटिलाइज किया अच्छे से, तो उस जर्नी को बाय करने के बाद सात दिन के बाद आपका ऑर्डर आया, उसके बाद सात दस दिन बीस दिन एक महीने बाद आपने यूज किया, फिर आपने दूसरी शेड खरीदी, सो उस पूरे जर्नी में आप दो से तीन महीना लेके चलो कि जब मेरे पास पहला कंज्यूमर आया था, उसने सेकंड बाय ऑलमोस्ट तीन महीने में कर लिया।
रिपीट विंडो मान के चलते तीन महीने के बाद आ रही है, और वो कितने परसेंट लोग होते हैं जो कि रिपीट आते हैं, अगर हम ओवरऑल बात करके चले, एक स्टैंडर्ड बता दो।
Okay, so it can go up to 60%, 70%, okay, and it can be as low as 30% also, right? So it can be 30. Now again, see, बहुत सारे फैक्टर्स है इसमें, वॉल्यूम है, ठीक है, हम परसेंट की बात कर रहे हैं यहाँ पे।
हाँ, वॉल्यूम है, क्वालिटी है, प्राइस है, बहुत कुछ है।
हाँ, जी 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 जी, वॉल्यूम बहुत इंपॉर्टेंट है बिकॉज अगर कोई मिलियंस में है तो उसका thirty percent is equivalent to sixty percent of someone else.
ठीक है, और ब्रांड स्विचिंग कितनी ज्यादा होती है? मतलब अगर मान लो हमने सब कुछ सारे सारे चेक मार्क कर दिए, हमने क्वालिटी अच्छी करी, हमने प्राइस सेगमेंट अच्छा रखा, हमने ऑफर भी अच्छा रखा, हमने कस्टमर एक्वायर किया और हम मान के चल रहे हैं कि यार अब वो हमारा हो गया, अब कहीं और नहीं जाएगा, अब उसको हम जो मन करेगा वो बेचेंगे, तो कितने परसेंट लोग हैं चांसेस कि स्विच हो जाएँगे?
बहुत परसेंट है। अ, जैसे मैंने बोला ना, एक एलटीवी दो साल तो है, मतलब दो तीन साल तो यूजर है जो हमारे प्लेटफॉर्म पे रहेगा। अगर आप कुछ नया नहीं लेके आ रहे हो इंडस्ट्री में, मार्केट में, अ, ऐसा कुछ जो इंस्टा वर्दी हो, you are getting me, what is insta worthy, right? Like I can just, uh, मैं आई शेडो मैंने यूनिकॉर्न वाली लगा ली तो that is an insta worthy post, right? Which I which I will, females का बात कर रही हूँ मैं, ठीक है, और अगेन जेनजी की भी बात कर रही हूँ मैं यहाँ पे, कि इनको ऐसी कोई चीज पसंद आई तो they will stick with you forever. But अगर आपकी इनोवेशंस नहीं है मार्केट में, ठीक है, आप, आप मार्केट में भले ही क्वालिटी आपकी बहुत अच्छी है, लेकिन आप अगर मार्केट के हिसाब से नहीं चल रहे हो, जो जेनजी को पसंद है, मेरी जो, मेरी 18 टू 24 की ऑडियंस है, उसके लिए मुझे कुछ एक अलग कैटेगरी निकालनी है। मुझे एक, मेरी जो ला-, अ, मेरा जो, अ, अ, मेरा जो क्रीमी लेयर है, जो हजार रुपए स्पेंड कर सकता है, ठीक है, तो उनके लिए मैंने एक अलग कलेक्शन निकाल लिया। जो मिड रेंज है, मैंने उनके लिए कलेक्शन अलग। तो हमारे कलेक्शंस को आप अगर बढ़ाते जाओ तो I don't think customers will, uh, you know, females will, uh, will not, uh, be happy. But yes, I tell you, females at the same time, जैसे मैंने बताया, मेरे वैनिटी में, um, दस, मतलब बोलते हैं ना, मेरे पास दस अलग-अलग कंपनी ब्रांड्स के प्रोडक्ट्स हैं, एक ही ब्रांड के इतने नहीं हैं। Uh, बट या मतलब because females are like this, okay, we have that in our nature कि नहीं एक भी इनफ नहीं, अब दूसरा कर लेते हैं, अब तीसरा, अब ये, सो या।
ठीक है, तो कुछ कैंपेन्स के बारे में बताओगे जो over the period of time आपने बनाए हो और बहुत सक्सेसफुल रहे हो?
सो हमने, मैंने बताया जैसे मेल, जब मैं कॉस्मेटिक इंडस्ट्री में आई ना, तो मेरे लिए तो हमेशा से मैं उस इंडस्ट्री से आई हूँ जहाँ पे मेल डोमिनेंट थे, ठीक है। So I was always like कि क्यों नहीं हम प्रमोट कर सकते हैं मेल को। So I was the first to, uh, मैं आइडिया दी मैंने ये, मैंने बोला कि हम ये ऐसा कर सकते हैं क्या, एंड आई वाज लाइक ठीक है, यस कर लो आप। तो हमने ना क्रिएटिव बनाया था ऐसे कि हमने दो तरह के कैंपेन बनाए थे। एक हमने कैंपेन बनाया था जिसमें हमने सिर्फ मेल को टारगेटिंग करी थी, हमने मैसेजिंग पूरी मेल के हिसाब से रखी थी कि gift your sister this Rakshabandhan, या you know this, uh, gift your love this Valentine, gift your whatever, ऐसे। और मैंने दूसरा कैंपेन बनाया था जो फीमेल के लिए था, even if it is Rakshabandhan, I am just saying, या even if it is probably Valentine's Day, just that it's a season of gifting, something like that, ठीक है। एंड वो कैंपेन चला, बहुत अच्छा चला, and male category had a better conversion rate because I tell you, males don't think so much. हाँ, females will spend so much time, months and months of research, and then they will still be like नहीं नहीं अभी ऑफर नहीं है तो मैं अभी नहीं खरीद रही, समझ रहे हो आप। बट मेल कैटेगरी ऐसी नहीं है, मेल ऐसी है देख लिया ठीक है मेरे को कुछ समझ में नहीं आ रहा है, मैं ये कर रहा हूँ, shop top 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 done, so वो शॉप कर लिया। So male always have a better conversion rate than females, but of course that is not my, वो किसी इंटेंट या किसी वजह से आ रहे हैं मेल्स, तो इसलिए वो खरीद रहे थे। Um, so male female was, uh, was the biggest, I think it is a very big learning for me. Um, एक और कैंपेन था, आपको याद है स्त्री मूवी आई थी जब भी, ठीक है, तो हमने क्या किया था स्त्री मूवी में ना एक बहुत ही वर्ड है ऐसा, अ, कन-, कन्नड़ में बोलते हैं नलेबा, ठीक है, नलेबा मतलब स्त्री या वो कल आना, वो आपको याद है पूरे मूवी में भी दिखाया था। तो हमने क्या किया था कि कर्नाटका में हमने जो सर्च एड्स चलाई थी उसमें हमने वो नलेबा, ठीक है, स्त्री नलेबा और ये करके हमने एड कॉपीज में ऐड किया, विच वाज अ इंग्लिश, मतलब it was not Hindi English exactly but English plus Kannada, हमने वो स्ट-, और उसका हमारा सीटीआर बहुत अच्छा था और हमारे ऑफकोर्स वो स्त्री मूवी चली भी थी तो हमारा अगेन मोनोपोली, सो हमारा वो चल गया campaign. Um, but yeah that was a very good learning because it was a mix of, uh, Kannada plus Kannada plus regional. By the way, Naleba ये जो वर्ड है ये कर्नाटका में, uh, ये बहुत फेमस है, मतलब सबको पता था ये स्त्री की जो स्टोरी है ना ये वहां पे बहुत फेमस है। तो ये हमें कहीं से पता चला था कि ऐसा ऐसा कुछ फेमस है, तो हमने ठीक है अगर फेमस है तो चलो यूज करके देखते हैं, let's see if it works, and it worked. So yeah also one more thing we tried again in vernacular only, हमने मराठी, हमारे ड्रामाज होते थे, ठीक है, today also there are Marathi cinema, Marathi dramas, Marathi films, तो हमने उसका क्राउजल बनाया था, क्राउजल एड्स होते हैं, कार्ड्स वगैरह बनाए थे, और हमने मूवीज का बनाया था। मुझे याद है कि इतनी सारी मराठी मूवीज हैं, क्या आपने कोई मराठी देखी है, और हमने मराठी में एड कॉपी लिखी थी, only targeted region speaking Maharashtrian language, like Marathi language as a language. So हमने वो भी प्रमोट किया था, that also worked really well. I mean it was there on for many many months. Okay, there is one more campaign. हाँ, हाँ, तो ओके, सो एक और कैंपेन है इसमें, अ, वो हमने किया था टारगेट, अ, हमारे जो यूजर्स हमें छोड़ चुके हैं, तीन महीने से टिकट नहीं बाय करी है किसी ने, और अब हम कैसे उनको, यू नो, वापस खींचें, और हमारे पास तो नंबर तो है क्योंकि उन्होंने रजिस्टर किया हमारे वेबसाइट पे। तो हमने क्या किया, तब तक कबीर सिंह आई थी, तो, अ, हमने ना कबीर सिंह का पोस्टर लगा दिया उधर, और हमने वहां पे आई थिंक वो लड़की का नाम मैं भूल गई अभी, जो मेन कैरेक्टर है वो मूवी में, और उसको हमने लिखा, हाँ नहीं नहीं उसका कैरेक्टर का नाम था जो उसमें जो बहुत फेमस हुआ था वो कबीर सिंह, और उसका तो हमने कुछ वो ऐड करके हमने वो लिखा कि no the intent of that was कि कबीर की you know we are missing you, something like that, like Kabir Singh is missing you and Kabir, and that got so much attention कि मतलब उस पे हमें काफी सारे क्लिक्स आ गए थे, सीटीआर आ गया था, because that was again moment marketing, because Kabir Singh आई थी, plus something that was relating to that person, personalization, some kind of personalization, because I'm like, I'm talking to you from that creative. So that also worked for us really well.
ठीक है, तो यही चीज मैंने देखी। एक तो मोमेंट के ऊपर आप राइड कर रहे हो, मोमेंट पे जो चल रहे थे कैंपेन्स उसके ऊपर बहुत फायदा हुआ। साथ में एक आइडियोलॉजी के ऊपर रीजनल काम किया गया कि अगर वहां एक जगह पे एक स्पेसिफिक चीजें चल रही है तो आपने वहां पे वो वाली चीजों को उठा के काम किया। तो इस पूरे कैंपेन्स के केपीआईज क्या रहते थे?
सेल, हम डी टू सी में ई कॉमर्स में सिर्फ सेल देखते हैं और कुछ नहीं देखते हैं, ओके। एंड सेल लाने के लिए ऑफ कोर्स uh, काफी सारी मैट्रिक्स पे काम करना पड़ता है, जैसे कि आइडियोलॉजी देख लो, अगर मेरा सीटीआर अच्छा है, मतलब कि इंटेंट मेरा करेक्ट था, मैंने दिखाया करेक्ट है, मेरी ऑडियंस करेक्ट है, बट सीटीआर मेरा अगर अच्छा है, ठीक है, मेरा क्लिक थ्रू रेट अगर अच्छा है, which means my creative was also good, ठीक है, and when they landed they stayed on the page and if they went to add to cart, ठीक है, which means my page and they have you know they have liked my product, मेरे मेरा प्रोडक्ट उनको अच्छा लगा। अब एड टू कार्ट से चेकआउट पे नहीं गए तो शायद ऑफर की कमी होगी या something of that sort, right. तो बट अगर वो चले भी गए उसका पूरा, तो फिर मेरा सेल आ गया, विच मीन्स मैंने सही सब कुछ मेरा ऑन पॉइंट था और इसलिए मुझे वो सेल आया। So all the time it is always sales.
और ब्रेकेज क्या रहता है कैंपेन के अंदर जब कोई सक्सेसफुल कैंपेन है? तो जैसे कि अब ये मान के चल रहे हैं, ये जो आपने किया ओ स्त्री वाला, ये एक अवेयरनेस कैंपेन हो गया। यहाँ पे आप कोशिश कर रहे हो कि ज्यादा से ज्यादा लोग हमारी वेबसाइट पे आए। फिर उसके बाद कुछ लोग एड टू कार्ट करेंगे, कुछ लोग चेकआउट करेंगे। जिन लोगों ने एड टू कार्ट किया होगा उनको रीमार्केट करोगे आप, जिन्होंने चेकआउट किया होगा उनका लुक अलाइक बना के फिर उनको मार्केट करोगे आप। मेजरली ये चल रहा है। तो आपका जो मेजर चंक ऑफ पैसा लगता है वो किसमें लगता है कि टॉप फनल बढ़ाया जाए, कि अवेयरनेस ज्यादा से ज्यादा उस कैंपेन को प्रमोट किया जाए?
ऑनलाइन में ना जितने डी टू सीज हैं वो सिर्फ सेल्स देखते हैं, टॉप ऑफ द फनल अलग अलग तरीकों से लाने की कोशिश करते हैं, ठीक है। अब मैं क्यों, इसका रीजन भी बताती हूँ, वैलिड रीजन है इसमें। जब मैं एक्स अमाउंट डालती हूँ, टॉप ऑफ द फनल कोई छोटी चीज नहीं, मामूली चीज नहीं है, it's a very big thing, ठीक है। एक लाख लगा के रिजल्ट नहीं आते हैं, दो लाख लगा के रिजल्ट नहीं आते हैं, unless and until for example आपकी बहुत बड़ी ऑफर आ रही है। अभी जैसे नायका की बहुत बड़ी सेल चल रही है, नायका की सेल के टाइम पे अगर नायका ने वो वीडियो चलाया कि हाय मेरे पास, you know I am I am you know Nykaa is having this sale, you know come and visit me, I will okay okay I will will register and probably मैं विजिट कर दूंगी। सो अवेयरनेस तब करते हैं जब जब ऐसा कोई मोमेंट आता है। हमेशा टीओएफ नहीं होता है, specially in the online world, okay, and specially जो you know they are just in that stage of growing, because हमें क्या है ना, एक एक पैसा जो एक एक money we are spending, we have to have the returns of the money.
सो इवन इफ मैं अगर मैं पहले मैंने पहले अवेयरनेस किया, फिर मैं उसको रीमार्केटिंग करूंगी, फिर मैं उसको मतलब रीमार्केटिंग में भले मैं कन्वर्जन क्यों ना करूं, बट एक एड को दो, एक ऑडियंस ने मेरी एड को एटलीस्ट छह बार देखा होगा, ठीक है, तब जाके वो कन्वर्ट करता है, तो मेरा कैक, मेरा रोएस बहुत हाई आता है, जो मेरा यूजुअल से ज्यादा है। So for me it is not profitable, so therefore I would choose only when I know that okay ठीक है मेरे को मैं ना चाहिए तो, and this is a good learning that I would want to share, add to carts do well in in our industry, ठीक है, आप एड टू कार्ट्स को टारगेट करो कि uh, मतलब आप ऑब्जेक्टिव जो होता है ना आपका, एक कन्वर्जन का ऑब्जेक्टिव होता है और एक होता है एड टू कार्ट का ऑब्जेक्टिव, तो आप उस ऑब्जेक्टिव को टारगेट करोगे ना तो शायद आपको बेटर ऑडियंस मिलेगी, and I think that is a good campaign to have.
ठीक है, और कुछ ऐसे कैंपेन्स हो जो बॉम्ब कर गए हो, चले ही नहीं, सोचा था कि आग लगा देंगे पर हुआ ही नहीं।
सी ऐसे ना छोटे छोटे बहुत हैं, जैसे हम कैंपेन टाइप कोई लॉन्च कर देते हैं, बिडिंग स्ट्रेटजी कोई लॉन्च कर देते हैं, um, तो वो नहीं चलता, ठीक है, वो स्केल ही नहीं करता। एंड ये कभी कभी अनफॉर्चुनेटली हमारे जो गूगल एड्स हैं उसमें काफी होता है ये, ऑफ कोर्स फेसबुक में भी होता है ये कि कोई कैंपेन किया, हमें लगा क्रिएटिव इतना अच्छा है कि it will you know do wonders, but पता नहीं क्रिएटिव में काम नहीं किया। And I tell you why didn't it happen, bomb क्यों किया था वो भी बताती हूँ। एक दो क्रिएटिव्स थे उसमें हमने uh, एक दो वर्ड्स मिस कर दिए थे, यू नो इंटेंशनली था वो क्योंकि हमें एक्सपेरिमेंट करना था, एंड हमें पता चला अच्छा वो वर्ड्स हमने यूज नहीं किए इसीलिए अच्छा ये हमारा ड्रॉप हुआ। या फिर मैंने प्राइस जो है स्ट्राइक आउट मिस किया था। तो आजकल आपने देखा होगा हमारे सारे हमारे इंडस्ट्री में स्ट्राइक आउट बहुत ज्यादा यूज होता है। सो स्ट्राइक आउट है, से फॉर एग्जाम्पल मेरा दो सौ रुपए का प्रोडक्ट है बट मैं सौ रुपए में बेच रही हूँ, सो मैं दो सौ को स्ट्राइक आउट करके सौ लिखूंगी, तो ये चीज हमने मिस कर दी थी उसमें। So that was a very big learning कि अच्छा ये इस वजह से ऐसा होता है, तो लेट्स ट्राई दिस. हमने ये किया था। सो सेकेंड प्रोजेक्ट था जो बॉम्ब हुआ था, which was, and by the way ये बहुत बड़ी लर्निंग है सबके लिए। आप जब भी कोई ऑफर लाइव लेते हो, कोई कैंपेन लाइव लेते हो, तो आप ये देखो कि आपका यूजर जर्नी चल रहा है कि नहीं चल रहा है, ठीक है। ऑफर कूपन कोड आपका लग रहा है या नहीं लग रहा है, ऑफर कोड लग रहा है या नहीं लग रहा है एड टू कार्ट में। uh, उसके बाद भी आप पूरा चेकआउट करके देखना प्लीज, ठीक है, because it is very very important कि आप टेस्ट करो अपने कैंपेन को पहले and do it yourself, not you know anyone else who is working on the campaign. जो काम कर रहा है उसको टेस्ट करना चाहिए। तो बॉम्बिंग जो ऐसी हुई थी, हमने एक बहुत बड़ा कैंपेन लॉन्च किया था, वो टेक्निकल ग्लिच था बाय द वे और हमें पता नहीं था। आ, हमने देखा कि हमने बहुत बड़ा अवेयरनेस कैंपेन किया था एंड uh, हमने बहुत बहुत पैसे खर्च करे थे। अब क्या हुआ, स्टार्टिंग स्टार्टिंग का टाइम था, एक दो वीक के टाइम में वी अंडरस्टूड कि नहीं यार एक ही पेज पे क्यों विजिट्स आ रहे हैं, हमने तो मतलब आ, काफी वो किया था। फिर पता चला कि जो वो पेज है वहां पे लिंक ब्रोकन है टेक्निकल साइड से, ठीक है, not from our side, technical side. I was like oh my god, अच्छा ये ब्रोकन है, तो अब वो रजिस्टर ही नहीं हो रहा है कि वो हमारे कैंपेन की वजह से, हमारे डिजिटल अवेयरनेस कैंपेन की वजह से वो वहां पे कोई ट्रैफिक जा रहा है। एंड हमें ये दो वीक बाद समझा।
And oh my God, फिर मतलब फिर हमने फटाफट काफी चेंजेस किए, फिर हमने वो रीडायरेक्शन करवाया, तो it was a it was a disappointment, but yeah I got to learn and after that I was like नहीं नहीं। दूसरी चीज और एक और एक ऐसी चीज हुई थी मेरे साथ, मैंने यूटीएम डालना भूल गई थी। It's a very basic you know basic thing that happens and UTM में मिस्टेक्स होती हैं etcetera etcetera, and big big campaigns में, नॉट तुम्हारे रेगुलर कैंपेन्स में नहीं हो सकती बिकॉज वो तुम्हारा रोजमर्रा का काम होता है। तो, अ, तो वो कैंपेन में ना यूटीएम में कुछ प्रॉब्लम हो गई थी and I was like okay my mistake कि यू नो यूटीएम मैंने चेक ही नहीं करी कि अच्छा ये ये होनी चाहिए थी। So yeah now I have been like कि नहीं, यूजर जर्नी चेक करना अपने आप खुद से इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट।
ये ये चीजें एक हर एक ने एक्सपीरियंस की होगी, हर एक मार्केटर ने कभी ना कभी यूजर जर्नी में कोई ना कोई इशू किया होगा। हमने भी एज अ एजेंसी भी कई बार कांड किया ये वाले। एक बार मैंने शायद यूट्यूब पे अनाउंसमेंट करी थी कि ऐसा कुछ कर रहे हैं हम, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, और जल्दबाजी में मैंने लिंक डाल के चला गया, मतलब नीचे कमेंट के अंदर मैंने लिंक पेस्ट किया और डाल दिया, और वो जो लिंक डाला था उसके आगे कॉम नहीं था, जैसे Lapaas डॉट कॉम है तो वो एम नहीं था, स्को था, और वो वेबसाइट ही एग्जिस्ट नहीं करती थी। <laughs> तो वो कॉपी पेस्ट एरर था, कॉपी पेस्ट एरर था, वो कॉपी पेस्ट करके छोड़ दिया। और हम हम एक्सपेक्ट कर रहे थे कि ऐसा होगा, ये होगा, वो होगा, रिजल्ट देखा यार कुछ हो ही नहीं था, ऐसे कैसे हो सकता है। फिर ऑलमोस्ट मैं कहूँगा एक डेढ़ घंटे के बाद मैंने कमेंट सेक्शन चेक किया तो कई लोगों ने कमेंट कर रखी थी, लिंक काम नहीं कर रहा है, लिंक काम नहीं कर रहा है। मैंने कहा ऐसे कैसे हो सकता है। फिर मैंने चेक किया, ओ एम नहीं लगा हुआ। <laughs> ऐसे बहुत सारे हो जाते हैं।
But the good thing is कि हमें ना वो ट्रैकिंग रखना जरूरी है। अगर हमने चलो कर भी दी एक घंटा दो घंटा, बट अगर आप छोड़, मतलब वो होता है ना एक तरह के मेरा काम हो गया बस हो गया, you know like that, and हमने छोड़ दिया, शायद हमने देखा ही नहीं, एक दो दिन हो गए, तो then okay, then that's a serious mistake. But if you address it, like जल्दी एड्रेस करो तो वेल एंड गुड।
तो कुछ लो कॉस्ट marketing आइडियाज बताओगे कि अगर मान लो किसी को अपना कैंपेन लॉन्च करना है पर उसके उतने पैसे नहीं है, तो कम पैसों में किस तरीके से काम कर सकते
ओके, सो उसके लिए ना आप अपना ऑर्गेनिक बेस बढ़ा सकते हो, ठीक है। सो व्हेन आई से ऑर्गेनिक, उसमें भी काफी सारी चीजें आती हैं। मेक श्योर कि आप इंस्टा पे हो या या फेसबुक पे हो, uh, किसी भी प्लेटफॉर्म पे अगर आपका business है, which is a good thing of course should be, तो आप वहाँ पे मोमेंट marketing कर सकते हो, ठीक है। जैसे कि मैंने पहले भी बताया कि कोई ट्रेंड है जो चल रहा है और आप उस पर बात कर रहे हो, आपने कोई पोस्ट डाल दिया, रील डाल दी, आजकल रील्स बहुत ज्यादा इन है, सो वो चीजें आप लो कॉस्ट है आपके लिए, मतलब it's not no cost but it is definitely a low cost for you. Also identify कि uh, मेरा एंगेजमेंट कौन से पोस्ट पे सबसे ज्यादा है, कौन से टाइप ऑफ पोस्ट पे, इंफॉर्मेटिव पोस्ट पे है, ट्रिविया है, फैक्ट है, या सिर्फ मुझे अनपैकेजिंग अनपैकेजिंग पे है तो उस पे अच्छा चल रहा है, तो वो एक फिगर आउट करना जरूरी है। दूसरा इन्फ्लुएंसर, इन्फ्लुएंसर आजकल मतलब अ, क्या ही बोले, मतलब everyone is an influencer, right? Uh, so which is a good thing actually for a business, because आप क्या कर सकते हो ना, आप अपना प्रोडक्ट है, सर्विस है, आ- आप उनको दे दो, एंड आप बार्टर कर लो उनके साथ, फ्री में आपका प्रमोशन हो जाएगा, आपको पैसे भी नहीं देने। एंड मैं ये कोई भी इन्फ्लुएंसर की बात कर रही हूँ जो प्रोबेबली पाँच हजार फॉलोअर्स हैं, चार हजार फॉलोअर्स हैं, यू नो तीन हजार फॉलोअर हैं, something like that. So I am not saying big, obviously वो तो नहीं होगा आपके साथ, बट ये लो कॉस्ट है। But this will, I will, I in my opinion any influencer will still be okay. It's just that वो एनी इन्फ्लुएंसर जो ये इतने छोटे फॉलोअर होते हैं वो बस हमें हजार करने पड़ते हैं, तब हमारा वो you know marketing, you know जो हमारे एफर्ट्स है वो दिखने आ जाते हैं। वो वर्सेस अ मेगा इन्फ्लुएंसर्स और अ माइक्रो इन्फ्लुएंसर इज दैट कि आप एक पोस्ट से भी आप वही काम कर लेते हो, बस ये डिफरेंस है दोनों में।
और उनको ढूंढे कैसे? उनको ढूंढे कैसे?
मैं खुद का अपनी एक चीज करती हूँ, मेरा खुद का भी एक पेज है बाय द वे, एंड मैं एक छोटा सा business स्टार्ट किया है मैंने, but it's not yet revenue कुछ नहीं है मुझे उससे, तो मैं इसी के लिए भी ये कॉस्टिंग आइडियाज यूज करती हूँ। तो मैं क्या करती हूँ, मैं तो uh, पहले ही इन्फ्लुएंसर के जो इंजन्स हैं, सर्च इंजन्स हैं, मैं उस पर जाती हूँ। जैसे कि uh, दो तीन इंजन है, कोरस करके एक है, के ओ sorry Q O R U Z, ठीक है, तो मैं वहाँ पे गई थी, मैंने ऐसे और दो तीन हैं, तो मैं सब पे जाके अपनी इंडस्ट्री जो कैटेगरी है, फैशन है, तो मुझे फैशन में अगर कुछ ढूंढना है तो मैं वहाँ जाके एंगेजमेंट रेट चेक करती हूँ। एंड मैं ये भी देखती हूँ कि कौन लोग क्या, एंड मैं उधर जाती हूँ ऑब्वियसली, फिर मैं सर्च करती हूँ और देखती हूँ कि इनकी एंगेजमेंट कितनी है हर पोस्ट में, क्या सच में वो टूल सही बता रहा था। सेकेंड चीज मैं ये देखती हूँ कि इन्होंने क्या, किस टाइप का कंटेंट प्रमोट किया है। अब मुझे चाहिए कि मैं उस, उसमें शामिल हूँ, तो yes I will reach out to them. If I don't like that content then I will not. And then ना वहाँ पे एक, आपको पता होगा वो प्लस साइन आता है, आप जब Follow करते हो किसी उसको तो वहाँ पे एक प्लस साइन आता है, तो वहाँ पे आपको सिमिलर प्रोफाइल्स दिखती हैं। तो आप सिमिलर प्रोफाइल्स पे जा जाके जा जाके it's a it's a comprehensive task, but it is worth it, because even if एक दो डील, दस डील, बारह डील, बीस पच्चीस डील भी क्रैक होती है आपके लिए, ये लो कॉस्ट है। बिकॉज क्या लगा आपको, time, efforts, no money, there is just product that you send. और एक बहुत अच्छी चीज है जो आइडियली करनी चाहिए, जो बहुत ब्रांड्स मिस करते हैं, वो है कोरा पे कमेंट करना। कोरा इतना ज्यादा पॉपुलर है, मुझे याद है जब मैंने स्टार्ट किया था 2014 में मेरे हमारे ब्रांड के लिए, मेरा पर्सनल प्रोफाइल यूज किया है बाय द वे, और जो बहुत अथॉरिटेटिव है आज क्योंकि उसे बहुत साल हुए। सो, हम ना आ, कोई भी मूवी या कुछ ऐसे मतलब काफी कंट्रोवर्शियल टॉपिक्स भी होते हैं कोरा पे जिस पे हम डिस्कशन डालते हैं, तो because I was an individual that was posting on Quora, क्योंकि किसी को लगा कि, कि नहीं नहीं ये एम्प्लॉय नहीं है, ये कोई यू नो ये कोई ऐसे ही बोल रहा है, that became more authoritative. So try using that and try addressing the questions. You will see next day, I'm telling you, I'll, I can bet on this.
Next day you will see that on number 1 position if you type that question, yeah, because it's Quora, right? So Quora है ही ऐसा उसकी, क्योंकि user, user generated content है. So, uh, Quora is very helpful. And now, uh, because of Gen Z and I think Gen, uh, Gen, you know, whatever is coming next, uh, Reddit. Reddit is becoming so popular. I think you should also try on Reddit.
और अगर मैं चेकलिस्ट की बात करके चलूं कि अगर किसी को घुसना है तो किन किन चीजों का ध्यान देना चाहिए, अगर कोर, अगर हम कंक्लूजन की बात करके चले तो क्या ध्यान देके काम करें?
सबसे पहले यूजर जर्नी, ओके, बहुत इंपॉर्टेंट है। आ, आप कैंपेन में कोई भी लैंडिंग पेज डाल रहे हो या लिस्टिंग पेज डाल रहे हो, ठीक है, चेक करो कौन से बटन चल रहे हैं, नहीं चल रहे हैं, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है बिकॉज उसमें आपकी क्वालिटी स्कोर, एंगेजमेंट रैंकिंग, सब कुछ आपके जो एड का जो यू नो ये, ये बहुत ज्यादा रिलेटेड है। Daily budget, life time budget डाल रहे हो, डेली बजट डाल रहे हो, आ, वो बहुत इम्प्रूव, आ, वो बहुत एट्रीब्यूशन विंडो। अभी तो फेसबुक ने ऑफकोर्स ज्यादा आपको ऑप्शंस रखे नहीं है, but still even in that you have 4 options. Make sure कि आपका हर यू नो हर कैंपेन एक ही एट्रीब्यूशन पे सेट है, एंड जो आपका मेजरमेंट प्लेटफॉर्म है, जो आपका एक्चुअल जहां पे आप रेवेन्यू देख रहे हो, वो भी सेम एट्रीब्यूशन पे चल रहा है, ज्यादा डिफरेंस नहीं हो, ताकि आपको पता चले कि जो आप इन्वेस्ट कर रहे हो एफर्ट्स वो वैसे के वैसे बैकएंड में आ रहे हैं।
एट्रीब्यूशन विंडो कितना रखते हो? आइडल एट्रीब्यूशन विंडो क्या रखते हो?
For cosmetics, we keep it at, uh, 7 days, uh, but it depends business to business. So I can keep it at, like for my previous business also, we could have kept it at, uh, 7 days, but as a business, हमने ये decide किया था नहीं हम 30 days पे रखेंगे। तो अगेन वो डिपेंड करता है, but my only thing is आप उसको सिंक में रखो, एक का कुछ अलग, दूसरे कैंपेन का अलग, तीसरे कैंपेन का अलग, तो फिर क्या होता है ना, आप जब कंपेयर करने जाते हो तो ये भूल जाते हैं कि नहीं यार एट्रीब्यूशन अलग है, तो इसीलिए प्रॉब्लम हो रही है। हाँ, एंड, uh, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है एक्चुअली, ये ना कोर है, attribution, measurement, you know basically third party जो भी है आपका कैसा मेजरमेंट है, यूजर जर्नी, यूटीएम पैरामीटर्स है कि नहीं देख लो, बहुत इंपॉर्टेंट है। एंड हाँ, एंड ट्राई करना कि ड्राफ्ट में रखो, अगर आपके मैनेजर है तो उनको एक बार दिखा दो। Of course if you are pro and if you have been doing it like daily, then I don't think there is a problem. But if there is a big campaign which is a you know जो बहुत बड़ा बजट है, तो एक बार तो आई थिंक मेरे हिसाब से किसी को दिखाना चाहिए, बिकॉज कभी-कभी हम क्योंकि डेली उस पर काम करते हैं ना, तो हम ब्लैक स्पॉट हिट कर जाते हैं, तो हम शायद मिस कर सकते हैं कोई चीज, and you know someone else can point that out. So it is not bad to take an opinion.
Thank you, thank you for your time. बहुत मजा आया, बहुत कुछ सीखने को मिला, हमारी ऑडियंस को भी बहुत कुछ सीखने को मिला।